नमस्कार, मैं हूं श्वेता झा और आप देख रहे हैं aaj tak. उत्तर प्रदेश में आज शक्ति प्रदर्शन का शनिवार है। जी हां, अब यहां चुनावी माहौल तेजी से उबल रहा है। आज पूर्वांचल में दो दिग्गजों की मोर्चाबंदी है। अमित Shah काशी से आजमगढ़ कूच कर रहे हैं, जहां उनकी रैली की तैयारी है। आपको बता दें कि अखिलेश यादव योगी के शहर यानी कि गोरखपुर में विजय यात्रा निकालने जा रहे हैं। वो कुशीनगर में रैली भी करेंगे। तो आपको बता दें, आज भारतीय राज्यसभा सम्मेलन में शामिल होंगे अमित Shah. वाराणसी के दीनदयाल हस्तकला संकुल में कार्यक्रम वहां होने वाला है। इस कार्यक्रम में शामिल होने के बाद आजमगढ़ के लिए रवाना हो जाएंगे अमित Shah. तो उत्तर प्रदेश कूच और यहां पर खास करके अखिलेश यादव के गढ़ में सीधे उनकी सभा होने वाली है। साथ ही गोरखपुर में आज अखिलेश यादव सभा करने वाले हैं, विजय यात्रा यहां से निकालेंगे। तो आज शक्ति प्रदर्शन का शनिवार है और इस शनिवार एक तरफ गृह मंत्री होंगे तो दूसरी तरफ bsp एसपी के नेता अखिलेश यादव होंगे। समाजवादी पार्टी नेता अखिलेश यादव गोरखपुर में होंगे। गोरखपुर यानी कि योगी आदित्यनाथ का गढ़। और ऐसे में देखना होगा कि क्या क्या वहां से तस्वीरें और खबरें सामने आती है। आपको बता दें कि आजमगढ़ से अभिषेक मिश्रा हमारे साथ जुड़ रहे हैं, जो कि हमें तमाम जानकारी देंगे। अभिषेक, हम आएंगे आपके पास थोड़ी ही देर में, लेकिन उससे पहले देख लेते हैं एक रिपोर्ट।
कहीं ना कहीं ये जो बैठक है वो कई मायनों में महत्वपूर्ण मानी जा रही है। दो हज़ार बाईस में bjp का मिशन जिस तरीके से तीन सौ के पार है, उसे पूरा करने की दृष्टि से न सिर्फ ये बैठक महत्वपूर्ण लगती है, बल्कि पूर्वांचल में जिस तरीके से न सिर्फ bjp और समाजवादी पार्टी के साथ साथ कांग्रेस भी सक्रिय नजर आती है, प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र में इस बैठक के जरिए कहीं ना कहीं उन तमाम चीजों को साधने की कवायद है। और चार सौ तीन विधानसभा सीटों पर bjp दो हज़ार बाईस की चुनौती को रिकॉर्ड मत के साथ पार करने की रणनीति के साथ अमित Shah की नेतृत्व में इस बैठक को कर रही है।
सीएम योगी की मौजूदगी में अमित Shah ने प्रदेश भर से आए पदाधिकारियों को जीत का मंत्र दिया और बताया कि कैसे जनता के बीच मोदी और योगी सरकार के काम को ले जाकर bjp की बड़ी जीत की राह आसान बनाना है।
दो हज़ार चौदह, दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार उन्नीस में जीत का मंत्र देने वाले अमित Shah ने दो हज़ार बाईस में तीन सौ प्लस की रणनीति तय की। विधानसभा प्रभारियों को जिम्मेदारियों की बारीकी जानकारी दी।
दो हज़ार सत्रह के विधानसभा चुनाव में वो अमित Shah की रणनीति थी जिसने यूपी में विरोधियों को चौंकाते हुए bjp की जीत के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए।
एक बार फिर अमित Shah उसी रणनीति के साथ यूपी के चुनावी मैदान में उतर आए हैं और एक एक बूथ पर bjp को मजबूत करने के मिशन में लग गए हैं।
कार्यकर्ता ही पन्ना प्रमुख है, चाहे कितना ही बड़ा नेता है, प्रदेश का हो, क्षेत्र का हो या राष्ट्र का हो, उसको अपना साठ वोट का काम करना ही है। साठ वोटर के पास जाना है, यानी कि बारह पंद्रह घर पर उसको जाना है और बारह पंद्रह घर का वोट जब वो पका लेगा तो निश्चित सुनिश्चित जीत हमारी होगी।
अमित Shah के मिशन यूपी का सबसे पहला टारगेट पूर्वांचल है, जहां पिछले चुनाव में bjp ने शानदार प्रदर्शन किया है। पार्टी को भरोसा है कि अगर पूर्वांचल में एक बार फिर bjp की लहर रहती है तो bjp को दोबारा सत्ता में आना तय है।
पूर्वांचल के वाराणसी में पहुंचकर गृह मंत्री अमित Shah ने कार्यकर्ताओं और विधानसभा प्रभारियों को जीत का मंत्र दिया। बूथ को मजबूत करना, इसके साथ ही साथ पन्ना प्रमुख की भूमिका और सरकार के कामों को जनता तक ले जाकर के ही दो हज़ार बाईस की चुनौती को पार किया जा सकता है। साफ है कि दो हज़ार बाईस का चुनाव bjp की साख का सवाल है। यही कारण है कि पदाधिकारियों की इस बैठक में साफ तौर पर अमित Shah ने बूथ को मजबूत करते हुए रणनीति के साथ दो हज़ार बाईस की लड़ाई को जीतने का संदेश दिया है।
उधर विरोधी पार्टियां भी पूर्वांचल के सहारे यूपी में बदलाव की उम्मीद पाले बैठी हैं। Akhilesh बार बार पूर्वांचल का दौरा कर रहे हैं और आज योगी के गढ़ गोरखपुर से वो अपनी रथ यात्रा आगे बढ़ाएंगे। अमित Shah के यूपी दौरे के बीच समाजवादी पार्टी के नेता दावा कर रहे हैं कि यूपी की जनता ने परिवर्तन का मन बना लिया है।
महंगाई है, बेरोजगारी है, और तब जब देश के प्रधानमंत्री यूपी से हैं, देश के राष्ट्रपति यूपी से हैं, देश के रक्षा मंत्री यूपी से हैं, सबसे ज्यादा लोकसभा जीते, सबसे ज्यादा विधानसभा जीते, और जनता क्या दे सकती थी? तो लोकतंत्र में जब इतना सम्मान दिया है भारतीय जनता पार्टी को, तो इस बार वही जनता सवाल करेगी और इनका सफाया भी करेगी।
वहीं प्रियंका गांधी को भी यूपी में कांग्रेस की जमीन मजबूत करने की उम्मीद पूर्वांचल से है। यही वजह है कि चुनावी माहौल बढ़ने के साथ ही प्रियंका पीएम मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी और गोरखपुर में अपनी सभाएं कर चुकी हैं। साफ है कि सत्ता पाने के लिए पूर्वांचल पर हर सियासी पार्टियों की नजर है, क्योंकि माना जा रहा है कि जो पूर्वांचल में जीत हासिल करेगा यूपी में उसकी जीत होगी। वाराणसी से रोशन जायसवाल के साथ अभिषेक मिश्रा, aaj tak.
और सीधे हम अभिषेक के पास चलते हैं जो कि इस वक्त आजमगढ़ में हमारे साथ मौजूद हैं। अभिषेक, सबसे पहले तो आपसे जानना चाहेंगे आज आजमगढ़ में किस तरह का कार्यक्रम रहने वाला है अमित Shah का, कब पहुंच रहे हैं वो यहां?
देखिए श्वेता, सबसे पहले तो वाराणसी में ही आप सबसे महत्वपूर्ण एक कार्यक्रम है जहां पर आप राजभाषा सम्मेलन में वो शिरकत करेंगे। वही स्थान है जहां पे कल बैठक हुई थी। उसके बाद साढ़े बारह बजे वो आजमगढ़ के लिए निकलेंगे, जहां पे एक बजे ये कार्यक्रम होना है।
राज्य स्तरीय यूनिवर्सिटी का शिलान्यास करेंगे अमित शाह और यहां पर इसके साथ ही जनसभा को संबोधित करेंगे। महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है क्योंकि आजमगढ़ से अखिलेश यादव सांसद हैं। पिछले दिनों लगातार आजमगढ़ पे बीजेपी का पूरा फोकस नजर आता है, चाहे मेडिकल कॉलेज की सौगात हो, उसके बाद अब ये राज्य स्तरीय विश्वविद्यालय, और सोलह तारीख को जब प्रधानमंत्री मोदी पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की सौगात देंगे तो वो भी आजमगढ़ से ही निकलता है। यानी कि पूरे तौर पर देखा जाए तो चाहे विकास के एजेंडे पर हो या फिर रणनीति के तहत, ये शहर इस वक्त काफी महत्वपूर्ण है। अब बात करें अगर बाकी समीकरणों की, तो कहीं ना कहीं पूर्वांचल को लेकर के जिस तरीके से विपक्ष लगातार पूरी रणनीति बना रहा है, उसी बीच अमित शाह की ये बैठक होना और आजमगढ़ में खास तौर पर अखिलेश यादव के गढ़ में इस तरीके के कार्यक्रम के जरिए आह्वान करना इसे साफ दिलाता है।
बिल्कुल
दो हज़ार सत्रह में सात विधानसभा में केवल एक सीट ही बीजेपी को मिल पाई थी। ऐसे में ये साफ होता है कि आजमगढ़ कितना महत्वपूर्ण हो जाता है बीजेपी के लिए उस चुनौती में जब तमाम मंत्री और खुद सरकार का महकमा पूरी तरीके से पूर्वांचल से आता है।
बिल्कुल अभिषेक, आप बने रहे हमारे साथ।
इसीलिए आज अमित शाह जब इस रैली में मौजूद रहेंगे तो।
बिल्कुल काफी इंपॉर्टेंट, काफी अहम है और आपसे और हम जानकारी लेंगे, लेकिन फिलहाल आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश चुनाव की सियासी तपिश बढ़ गई है और इसके केंद्र में है पूर्वांचल। गृह मंत्री अमित शाह आज समाजवादी पार्टी के दुर्ग यानी कि आजमगढ़ से चुनावी अभियान को धार देंगे। वहीं अखिलेश यादव सी एम योगी के गढ़ गोरखपुर में हुंकार भरेंगे। चुनावी माहौल के बीच हर पार्टी ने पूर्वांचल में अपनी ताकत झोंक दी है, क्योंकि बीते कुछ चुनाव से ये बात सामने आ रही है कि उत्तर प्रदेश की सत्ता का सफर पूर्वांचल के रास्ते से होकर ही लखनऊ पहुंचता है।
एक्सप्रेसवे वाला विकास, रथ यात्रा वाला विकास, विरोधियों के गढ़ में हुंकार, बदलाव की ललकार, ये सब कुछ हो रहा है पूर्वांचल की उस धरती पर जहां से हर पार्टी यूपी की जीत की उड़ान भरने का प्लान तैयार कर रही है। इस प्रयास में सबसे आगे है बीजेपी, जिसका दावा है कि योगी राज में पूर्वांचल की तस्वीर बदली है। सरकार की कोशिशों से पूर्वांचल वालों की तकदीर बदली है और इस बदलाव की एक तस्वीर है ये पूर्वांचल एक्सप्रेस, वो जिसका उद्घाटन करने के लिए पीएम मोदी सोलह नवंबर को सुल्तानपुर पहुंचने वाले हैं।
पूर्वी उत्तर प्रदेश जो आजादी के बाद से उपेक्षित था, आज प्रधानमंत्री मोदी जी के मार्गदर्शन, उनके नेतृत्व में विकास, रोजगार की ढेर सारी संभावनाओं को आगे बढ़ाने के दिशा से आगे बढ़ रहा है। इस एक्सप्रेसवे में हम लोग आठ स्थलों पर इंडस्ट्रियल कॉरिडोर की भी स्थापना करेंगे। उसका नोटिफिकेशन जारी हो चुका है।
विकास के नारों के साथ साथ जमीनी समीकरण पर भी बीजेपी का पूरा जोर है। यही वजह है कि खुद गृहमंत्री अमित शाह पूर्वांचल की सियासी नब्ज की थाह लेने वाराणसी पहुंचे हैं और शनिवार को वो अखिलेश यादव के गढ़ आजमगढ़ में चुनावी दस्तक देंगे।
पूर्वांचल में bjp के प्रचार का जवाब देने के लिए Akhilesh भी तैयार हैं। अमित Shah के UP दौरे के बीच ही Akhilesh गोरखपुर में रथ यात्रा के तीसरे चरण की शुरुआत करेंगे। आर पार की लड़ाई में Akhilesh पहले ही कह चुके हैं कि bjp के विकास का दावा झूठा है और जनता जवाब देने को तैयार है।
लेकिन जिस तरह मैंने चल कर के देखा है, उसकी राइडिंग क्वालिटी बेकार है। उसका जो मीडियन बनना था बारह मीटर से लेकर के चौदह मीटर का, वो मीडियन कम कर दिया है। तो जो गुणवत्ता थी, जो अलाइनमेंट थी, जो राइडिंग राइडिंग क्वालिटी थी, उसको बहुत ज़्यादा गिरा करके सड़क बनाई गई है। भारतीय जनता पार्टी पर अभी कोई अट्रैक्शन नहीं बचा है।
सियासी वार पलटवार के बीच ये समझने की जरूरत है कि आखिर पूर्वांचल की पॉलिटिक्स UP के चुनाव में हर पार्टी के लिए इतनी अहम क्यों है और क्यों हर पार्टी के दिग्गज बार बार पूर्वांचल में डेरा डाल रहे हैं।
बनारस से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आते हैं, वहीं दूसरी तरफ गोरखपुर जो गढ़ है योगी आदित्यनाथ का, तो यकीनन इस वजह से bjp का ज्यादा फोकस पूर्वांचल पर है। और दो हज़ार चौदह हम ले ले लोकसभा, दो हज़ार सत्रह विधानसभा ले लें या दो हज़ार उन्नीस लोकसभा ले लें, तीनों ही समय में bjp ने बाकी तमाम पार्टियों को बहुत पीछे ढकेलते हुए बहुत अच्छा प्रदर्शन पूर्वांचल के इलाके में किया। यही वजह कि उसको अभी दो हज़ार बाईस में भी बहुत ज्यादा उम्मीदें हैं, क्योंकि एक सौ चौसठ सीटें विधानसभा की इसी पूरे की पूरे इलाके से आती हैं और उन सीटों को गंवाना नहीं चाहती, वो चाहती है दो हज़ार सत्रह जैसा ही प्रदर्शन करे।
पूर्वांचल के वोटरों का मिजाज हर चुनाव में बदलता रहा है। हालांकि दो हज़ार सत्रह में पूर्वांचल bjp का मजबूत गढ़ बनकर उभरा। पिछले चुनाव में bjp को पूर्वांचल की एक सौ चौंसठ में से एक सौ पंद्रह सीटों पर जीत मिली। वहीं समाजवादी पार्टी सिर्फ सत्रह सीटों पर ही सिमट गई। पूर्वांचल में bsp को चौदह और कांग्रेस को दो सीटें मिली थी। वहीं इससे पहले दो हज़ार बारह के चुनाव में पूर्वांचल ने समाजवादी पार्टी को बम्पर जीत दिलाई थी। उस चुनाव में समाजवादी पार्टी ने पूर्वांचल की एक सौ दो सीटें जीती थी। साफ है, पूर्वांचल का सियासी रुख UP की सत्ता की दिशा तय करता है। यही वजह है कि पूर्वांचल पर पार्टियों ने पूरा जोर लगा रखा है ताकि UP में जीत की राह आसान हो सके। सुल्तानपुर से चित्रा त्रिपाठी के साथ आलोक श्रीवास्तव, aaj tak.
अभिषेक के पास सीधे हम चलते हैं जो कि Azamgarh से हमारे साथ बने हुए हैं। अभिषेक, पूर्वांचल क्यों महत्वपूर्ण है इसके बारे में अभी अभी हमने लोगों को बताया भी, लेकिन कहीं ना कहीं यही एक बड़ी वजह है कि दो हज़ार सत्रह में जो bjp को बम्पर जीत यहां पर मिली थी उसी को कायम रखने के लिए आज यहां पर यूनिवर्सिटी की आधारशिला भी रखी जाएगी और एक तरह से Akhilesh यादव और bsp कहीं ना कहीं, ठीक है अभी वो एक तरह से ऑलमोस्ट गॉन नजर आ रही है, लेकिन उसे भी साधने की कोशिश।
बिल्कुल श्वेता, और पूर्वांचल की खास बात यह है कि पिछली जितनी भी स्थिर सरकारें उत्तर प्रदेश में आई हैं उसका जनाधार पूर्वांचल से ही आता है। दो हज़ार सात में भी bsp की जो सरकार बनी पूर्ण बहुमत थी, वो इसीलिए क्योंकि पूर्वांचल पर बीजेपी ने bsp ने कब्जा किया था। दो हज़ार बारह में ये स्थिति अखिलेश यादव के साथ थी, जब मुलायम सिंह यादव के नेतृत्व में जो चुनाव हुआ था और बाद में अखिलेश मुख्यमंत्री बने, तो वहां भी कहीं ना कहीं पूरा फायदा एसपी को मिला था। लेकिन सत्रह में तस्वीर बदल गई, एक सौ पंद्रह सीटों के साथ बीजेपी ने जो मार्जिन खड़ा कर दिया उसने समाजवादी पार्टी को सत्रह पे लाके खड़ा कर दिया। केवल आजमगढ़ को छोड़ दिया जाए, जौनपुर और आसपास की दो चार और सीटें, तो कहीं ना कहीं बीजेपी ने पूरी तरीके से यहां पर अपना वर्चस्व कायम किया था। लेकिन अब समीकरण बदल रहे हैं, क्योंकि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जिस तरीके का दंज झेल रही है बीजेपी, उसको उम्मीद है कि अगर पूर्वांचल को बचाए रखेंगे तो तभी नैया पार हो सकती है। कार्यक्रम हो, शिलान्यास हो, चुनावी रणनीति हो, पूरा फोकस इस वक्त यहीं पर है। और आजमगढ़ में जब राज्य विश्वविद्यालय का शिलान्यास करेंगे अमित शाह, तो ये बात जरूर रखेंगे कि पूर्वांचल को सरकार ने क्या दिया, सारी बातें गिनाई जाएंगी और उसके साथ ही साथ संगठन के स्तर पर भी यहाँ के कार्यकर्ताओं ने जो काम किया है उसको भी कहीं ना कहीं गिनाया जाएगा। क्योंकि खुद मुख्यमंत्री भी गोरखपुर से आते हैं और आज अखिलेश यादव वहां पे मौजूद हैं, तो एक अलग ही रणनीति और एक अलग ही समीकरण आज दिखाई देगा। लेकिन ये साफ है कि पूर्वांचल का ही वो रास्ता है जो बीजेपी की तीन सौ प्लस की नैया को पार लगाएगा, चाहे कार्यक्रमों के जरिए हो, रणनीति के जरिए हो। इसलिए पूरा का पूरा महकमा फिलहाल पूर्वांचल में ठहरा हुआ नजर आ रहा है। जी।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया आपका अभिषेक तमाम जानकारी के लिए। और इस बीच आपको बता दें कि सुल्तानपुर से बीजेपी अपने मिशन पूर्वांचल के लिए धमाकेदार अंदाज में चुनावी बिगुल बजाने वाली है। आसमान पर विमानों की गूंज से ये इलाका हिलने वाला है, तो वहीं जमीन पर यहां की जनता को एक्सप्रेसवे का तोहफा मिलने वाला है। सोलह नवंबर को प्रधानमंत्री मोदी योगी सरकार की महत्वाकांक्षी योजना पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का उद्घाटन करेंगे, जिसका ट्रेलर यहां कल देखने को मिला।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो ड्रीम प्रोजेक्ट था, खुद उसका उद्घाटन करने के लिए वो इसी पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के लिए खासतौर पर सोलह तारीख को यानी कि सोलह नवंबर को सुल्तानपुर आने वाले हैं। यहीं से कुछ ही दूरी पर वो इसका उद्घाटन करेंगे। नौ जिलों से होता हुआ यकीनन ये पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए तरक्की के द्वार खोलेगा, इस तरह की उम्मीद की जा रही है। आपको बताते चले, वैसे भी तीन महीने के बाद विधानसभा के चुनाव होने हैं उत्तर प्रदेश में। माना यही जा रहा है कि अट्ठाईस लोकसभा की एक सौ चौसठ विधानसभा सीटों पर एक बहुत बड़ा संदेश देने की कोशिश पीएम मोदी की ओर से की जाएगी। यकीनन ये पूर्वांचल एक्सप्रेसवे अपने आप में कई खासियत को समेटे हुए है, जिसके बारे में हम आपको विस्तार से बताने जा रहे हैं।
ये बीजेपी के मिशन पूर्वांचल का ट्रेलर है। आसमान में हिंदुस्तान के लड़ाकू विमानों की हुंकार देश की ताकत का एहसास कराते फाइटर जेट। ये तैयारी है पीएम मोदी के पूर्वांचल कार्यक्रम को जोरदार बनाने की। ये तैयारी है बीजेपी की पूर्वांचल में धमाकेदार एंट्री की। प्रदेश में विकास का एहसास कराता पूर्वांचल एक्सप्रेसवे, जिसके दम पर बीजेपी अब सियासी मैदान पर उतरने वाली है, जिसका आज एक छोटा सा ट्रेलर देखने को मिला। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर बनी एयर स्ट्रिप पर ट्रायल के लिए भारतीय वायुसेना के तीन लड़ाकू विमान पहुंचे और टच एंड गो का सफल ट्रायल किया।
ये तमाम वो लड़ाकू विमान है। सोलह तारीख को यहाँ पर उद्घाटन के समय आप जैसा कि देख पा रहे हैं और टच एंड गो की यहाँ की पूरी की पूरी ये प्रक्रिया होगी और आपात स्थिति में के लिए वायुसेना ने इस रनवे का इस्तेमाल जिस तरह से किया है, यकीनन वो अपने आप में काबिले तारीफ है। तीन पॉइंट दो का ये पूरा का पूरा किलोमीटर का स्ट्रेच है और यहाँ पर तस्वीरों में लाइव हम दिखा रहे हैं। इसी तरह से कई ऐसे लड़ाकू विमान थे जो यहाँ से दूसरी तरफ जा रहे हैं, दूसरी तरफ से इस तरफ आ रहे हैं। अपने आप में सोलह तारीख का दिन जो है वो अनूठा होने वाला है।
सोलह नवंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस एक्सप्रेसवे का उद्घाटन करने आ रहे हैं। पूर्वांचल एक्सप्रेसवे का लोकार्पण होने के साथ ही एक्सप्रेसवे पर बने रनवे पर भारतीय वायुसेना के लड़ाकू विमान एयर शो के जरिए भारत की सैन्य ताकत दिखाएंगे, जिसके लिए एक्सप्रेसवे पर सुल्तानपुर में कुरेभार गांव के पास तीन दशमलव दो किलोमीटर लंबा रनवे बनाया गया है।
युद्ध के समय अमूमन दुश्मन एयर स्टेशन को निशाना बनाते हैं, इसी वजह से पूर्वांचल एक्सप्रेसवे पर ये जो एयर स्ट्रिप बना हुआ है वो अपने आप में काफी महत्वपूर्ण हो जाता है, ताकि किसी भी आपातकालीन परिस्थिति में भारतीय वायुसेना के हमारी फाइटर जेट यहां से टेक ऑफ कर सके, लैंडिंग कर सके और यहां से अपनी पूरी तैयारी को आगे बढ़ा सके। इस लिहाज से भी पूर्वांचल एक्सप्रेसवे काफी ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है और सोलह तारीख को भारतीय वायुसेना यहां से दिखाएगी अपनी ताकत का प्रदर्शन।
पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की लंबाई करीब तीन सौ चालीस किलोमीटर है। ये लखनऊ के चांदसराय से शुरू होकर गाजीपुर के हैदरिया पर जाकर खत्म होगा। ये यूपी के नौ जिलों से सीधा जुड़ा होगा, जिसमें लखनऊ, बाराबंकी, अमेठी, सुल्तानपुर, अयोध्या, अंबेडकर नगर, आजमगढ़, मऊ और गाजीपुर शामिल है। इसके अलावा लिंक एक्सप्रेसवे के जरिए कुछ और जिलों से इस एक्सप्रेसवे से जोड़ा जाएगा, जिसमें आजमगढ़ से गोरखपुर तक एक सौ दस किलोमीटर का लिंक एक्सप्रेसवे होगा। वहीं गाजीपुर से बलिया का तीस किलोमीटर लंबा लिंक एक्सप्रेसवे होगा।
केंद्र में मोदी और यूपी में योगी की सरकार है, लिहाजा डबल इंजन की सरकार के इस दौर में बीजेपी का दावा है कि बहुत कम वक्त में ही इस पूर्वांचल एक्सप्रेसवे को बनाकर तैयार कर लिया गया है। इसके जरिए पूर्वांचल में एक बड़ा संदेश तो देने की कोशिश बीजेपी कर ही रही है। वहीं दूसरी तरफ आपको ये भी बताते चले कि इसकी शुरुआत लखनऊ के चांदसराय से हो रही है और इसका समापन बनारस से सटे हुए गाजीपुर के हैदरिया गांव में होगी। यकीनन इसके जरिए इन तमाम इलाकों को साधने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी की।
इसे यूपी सरकार की महत्वाकांक्षी योजनाओं में से एक माना जाता है, जिसका शिलान्यास जुलाई दो हज़ार अठारह में किया गया। ऐसे में सरकार कम वक्त में एक्सप्रेसवे तैयार करने के लिए खुद की पीठ थपथपा रही है। योगी आदित्यनाथ खुद एक्सप्रेसवे की तैयारियों का जायजा लेने पहुंचे, जहां उन्होंने इस एक्सप्रेसवे को पूर्वांचल के विकास से जोड़ने की कोशिश की।
लोगों में उत्साह है, उमंग है और उस दिन कार्यक्रम के तत्काल बाद एयरफोर्स का एक एयर शो भी यहाँ पर होगा, क्योंकि यहाँ पर सुल्तानपुर के पास हम लोगों ने लगभग साढ़े तीन किलोमीटर लंबी एक एयर स्ट्रिप भी यहाँ पर दी है। इमरजेंसी लैंडिंग एयरफोर्स के विमानों के साथ साथ किसी भी प्रकार के विमान को इमरजेंसी लैंडिंग की सुविधा भी यहाँ पर दी जा रही है। इस दृष्टि से एक ट्रायल एयरफोर्स का एयर शो भी उस दिन यहाँ पर आयोजित होगा।
करीब साढ़े बाईस हजार करोड़ का ये प्रोजेक्ट bjp के पूर्वांचल मिशन का एक बड़ा हिस्सा है। ऐसे में पीएम के कार्यक्रम में भारी भीड़ उमड़ने की उम्मीद है, जिसे देखते हुए खास तैयारियां की जा रही हैं।
फिलहाल जो टेंट बना है वो लगभग एक लाख के लगभग का जा रहा है, परंतु ये एयर शो हो रहा है तो इसके कारण जब हमने पता कराया तो क्षेत्र में कौतूहल बहुत है, तो इसके इसीलिए हमने थोड़ी सी और जगह ली कि मान लीजिए एक्स्ट्रा लोग आ जाते तो उनको कम से कम वहां पे आने की जगह मिल जाए, ताकि सब चीज प्लान तरीके से हो जाए। और गांव से लेकर के गांव तक पूरी व्यवस्था करा दी गई ताकि कहीं रास्ते में कोई ऐसा ना हो कोई कहीं फंस जाए, क्योंकि एयरफोर्स का शो है तो हम बिल्कुल उसमें ये नहीं चाहते कि कहीं पे किसी तरह का डिस्ट्रप्शन आए। तो एंड टू एंड प्लानिंग की जा रही है, हमारे सीनियर मोस्ट ऑफिसर्स उसमें लगे हैं।
एक्सप्रेसवे तैयार है, जिस पर सरपट चलकर bjp पूर्वांचल की सियासत में धमाकेदार एंट्री करने जा रही है। वो पूर्वांचल जो यूपी की राजनीति की दशा और दिशा तय करता है। चित्रा त्रिपाठी, सुल्तानपुर, aaj tak.
और अब देखिए दिल्ली में प्रदूषण का दंश। दिल्ली लगातार प्रदूषण की चपेट में है। आज फिर दिल्ली की आबोहवा जहरीली दिख रही है। धूल धुएं की वजह से बने स्मॉग के चलते पूरी दिल्ली में धुंध की चादर बिछी है। लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो रही है, आंखों में जलन की शिकायतें आ रही है। आपको बता दें कि लगातार अगर आज की बात करें तो चार सौ पैंसठ एयर क्वालिटी इंडेक्स यहां पर औसत रहता है, लेकिन कई इलाकों में धुंध से यहां पर संकट गहरा गया है। विजिबिलिटी कम होने की वजह से लोगों को गाड़ियां चलाने में दिक्कत आ रही है। जो लोग बाहर जा रहे हैं उन्हें सांस लेने में दिक्कत हो रही है, आंखों में जलन की शिकायत हो रही है। दिल्ली के अलग अलग इलाकों की तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं। ये देखिए, India Gate, I T O, Lodhi Garden, Nizamuddin, Connaught Place और गुड़गांव की तस्वीरें।
इंडिया गेट में आप देख सकेंगे कि आपको राजपथ नजर नहीं आ रहा होगा, सीधे इंडिया गेट भी आपको नजर नहीं आ रहा होगा और उसके पीछे की बड़ी वजह है यहां फैला स्मॉग। और इस स्मॉग की वजह से आपको बता दें कि लोगों को खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। न सिर्फ हेल्थ इश्यूज सामने आ रहे हैं बल्कि रोजमर्रा की जिंदगी में भी उन्हें दिक्कत हो रही है। स्मॉग की वजह से, भारी प्रदूषण की वजह से यहाँ पर लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो रही है। जो लोग बाहर जा रहे हैं, विजिबिलिटी कई जगहों पर दो सौ मीटर से भी कम विजिबिलिटी जो है वो बताई जा रही है। और कई ऐसे इलाके हैं जहां पर air quality index hazardous category में है और इस वजह से लोगों को खासी दिक्कतें हो रही है। जो विशेषज्ञ हैं वो बता रहे हैं कि चंद दिनों में अगर हालात नहीं सुधरे तो ऐसे में गैस चेंबर बन जाएगा। इंडिया गेट से हिमांशु मिश्रा हमारे सामने जुड़ रहे हैं हमारे साथ और डी यू से हमारे साथ अनीशा माथुर जुड़ रही हैं। सबसे पहले हम चलते हैं India Gate. India Gate Himanshu देखने के लिए अभी भी आप रोज की संख्या में भी देख लें तो अभी भी जो भी कोई बाहर से आता है वो इंडिया गेट देखने जरूर जाता है। लेकिन क्या आपको, जो कि आप खुद यहाँ पर रहते हैं, आपको दिखाई दे रहा है इंडिया गेट? आप खुद भी देख पा रहे हैं?
देखिए, बिल्कुल सीधी तौर पे बेहद दिक्कत हो रही थी और अगर आप खड़े हो जाते हैं राजपथ पे तो ना ना आपको इंडिया गेट नजर आता है और नहीं आपको राष्ट्रपति भवन जो सामने है वो नजर आ पाता है। ऐसे में जो बाहर से लोग आते हैं उन्हें भी खासी दिक्कत होती है। हम वहां पर सुबह पहुंचे थे और उसके बाद हम आपको I T O की तस्वीरें दिखा रहे हैं। ये रोड के ऊपर आप देखिए, ये जो है ये स्मॉग है, ये पॉल्यूशन है जो छाया हुआ है। हालांकि आज धूप निकली है श्वेता, तो उम्मीद थी कि शायद हवा भी हल्की है तो कुछ राहत लोगों को मिलेगी, लेकिन जो एयर क्वालिटी इंडेक्स शो कर रहा है वो साढ़े चार सौ के आसपास, उसे साफ जाहिर है। पिछले तीस घंटे से अगर हम दिल्ली की बात करें, गुरुवार रात से, तो लगातार सीवियर कंडीशन बनी हुई है, बेहद बुरे हालात है। ज़्यादातर जो इलाके हैं वहां पर यही स्थिति है दिल्ली के, और दिल्ली नहीं बल्कि एन सी आर की यही स्थिति बनी हुई है। खास तौर से जो लोग बाहर से आ रहे हैं उन्हें ज़्यादा दिक्कत हो रही है। उनका कहना है कि दिल्ली और एन सी आर के जो हालात हैं वो बेहद खतरनाक है और इसका सीधा असर अब लोगों को पड़ना शुरू हो गया है। लोगों के आंखों में जलन और ख़ास तौर से बच्चों और बुजुर्गों को ज़्यादा दिक्कत आ रही है। और अगर किसी को सांस से जुड़ी कोई बीमारी है तो वो और नुकसान दे रहा है।
बिल्कुल
दूसरी चीज़, कोरोना को लेकर के भी ये कंडीशन बेहद खतरनाक है, क्योंकि ये जो पॉल्यूशन है ये सीधे असर करता है लंग्स पे, यानी कि जो मजबूत करने की बात लगातार कोरोना के दौरान हो रहा था कि कैसे इम्यूनिटी बढ़ानी है, तो इस पॉल्यूशन से इम्यूनिटी पर सीधा असर पड़ता है। और यही वजह है कि डॉक्टर फिजिकल एक्टिविटी कम से कम करने की लोगों को यहाँ पर सीधे बोल रहे हैं कि जहां तक हो सके आप घरों के अंदर भी अगर रहें तो फिजिकल एक्टिविटी कम से कम करें, ज़्यादातर कोशिश करें कि बार बार फर्श को भी गीला करें, यानी अपने बचाव के तमाम जो साधन हैं।
बिल्कुल बाहर ना निकले। बिल्कुल, ये स्थिति इस वक्त ऐसी हो गई है, बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण है। देखिए देश की राजधानी है, उसके बावजूद देखिए क्या हाल है कि यहाँ पर लोगों को ये कहा जा रहा है, हिदायत दी जा रही है कि ज्यादा से ज्यादा कोशिश करें घरों में रहने की, बाहर भी ना निकले, क्योंकि सांस लेने लायक भी जो है ये हवा नहीं है। सीधे चलते हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी से अनीशा माथुर हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़ी हुई है। अनीशा, वहां पर अमूमन स्टूडेंट्स की चहल पहल और इस वजह से वो पूरा जो एरिया है जाना जाता है। हालांकि क्लासेस फिलहाल वहां पर क्या कंडीशंस हैं वो आप ही बताएंगे, और स्टूडेंट्स वहां वाकई नजर आ रहे हैं या कोई भी वहां पर किस तरह की वहां पर कंडीशंस हैं, जरा ये बताएं।
देखिए, दिल्ली यूनिवर्सिटी में अभी पूरी तरह से फिजिकल क्लासेस शुरू नहीं हुई है, इसलिए थोड़ा यहाँ पर शांति अभी भी है। लेकिन आप देख सकते हैं कि मेरे बैकग्राउंड में भी अगर आप देख सकते हैं तो दूर आपको सिर्फ धुआं ही नजर आएगा, धुंध ही नजर आएगी। और पूरी दिल्ली का यही हाल है कि आप जहां पर भी खड़े हो कुछ दूरी पे आपको सिर्फ हेज नजर आएगा। और ये ए क्यू आई लेवल जो दिल्ली का इस वक्त है, हजार सिवियर से हजार्डस लेवल पर, हर आप किसी भी ए क्यू आई स्टेशन पर अगर देखें तो सिवियर लेवल पर ही आपको दिल्ली का ए क्यू आई मिलेगा। और सफर के एक्सपर्ट्स की माने तो ये कई दिन से, पिछले छह से आठ दिन से इसी तरह से सिवियर लेवल दिल्ली का एयर क्वालिटी इंडेक्स रहा है और अभी भी कुछ दिन तक ऐसा ही रहने की संभावना है, क्योंकि टेम्परेचर जो है वो लगातार नीचे गिर रहा है, तापमान लगातार नीचे गिर रहा है, जिसकी वजह से हवा में जो धुआं है, हवा में जो गंदगी है वो सरफेस लेवल पर ही ट्रैप हो रही है। तो लोगों से, जैसे मेरे कॉलीग भी अभी कह रहे थे, लोगों को बहुत ध्यान रखना होगा, मास्क लगाकर रखें, घर से बाहर जहां तक हो सके ना निकलें और जितना हो कम से कम भीड़ वाली जगहों में जाए।
बिल्कुल
कम अभी सफर की तरफ से यही आया है कि ए क्यू आई अभी दिल्ली का।
बिल्कुल, चलिए और जानकारी आप लोगों से हम लेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक नजर डाल लेते हैं इस वक्त की हेडलाइंस पर।